हेलो दोस्तों, कैसे हो आप सब? उम्मीद है ठीक ही होंगे। दोस्तों, इस फिल्म का नाम है रूम और ये 2015 में रिलीज हुई थी। इसकी आईएमडीबी पे रेटिंग है 8.1 आउट ऑफ 10। तो दोस्तों, इस फिल्म की कहानी को शुरुआत करने से पहले आप हमारे दूसरे चैनल को भी Subscribe कर लीजिए, क्योंकि उस चैनल पर भी अच्छे अच्छे फिल्मों का एक्सप्लेनेशन लाते रहते हैं। दोस्तों, फिल्म की शुरुआत में हमें दिखाया जाता है एक लड़की को। इसमें इस लड़की को तो आप लोग जानते ही होंगे, क्योंकि ये वही लड़की है जो कैप्टन मार्वल्स की लीड हीरोइन है। और उसके साथ जो एक बच्ची है, इसका नाम है जैक और वो लड़का ही है और इसकी मॉम का नाम है जॉय। ये है उस लड़के की माँ। इस रूम में ये दोनों ही अकेले रहते हैं। और दोस्तों, आपको बता दूं कि जैक इस फिल्म में एक स्टोरी टेलर है। जैक इस फिल्म में बताता है जब वो पैदा होने वाला था तब उसकी माँ जोर जोर से चिल्ला रही थी और उसी वक्त वो ज़ॉम्बी बनने वाली थी। जैक कहता है कि स्वर्ग से एक रोशनी आती है और मैं पैदा हो जाता हूँ। इसके बाद हमें दिखाया जाता है कि जैक उठ जाता है और घर के हर एक चीजों से hello hi how are you कहता रहता है, जैसे कि टेबल, कुर्सी, बेड, इन सबको गुड मॉर्निंग कहता है और यही उसे आदत लग जाती है। उस रूम में बहुत सारा सामान भी होता है, जैसे कि kitchen, bath tub, toilet, table, bed और बहुत सारी डेली यूज होने वाली चीजें वहाँ पे होती है। और उस रूम के ऊपर एक खिड़की होती है जहाँ कांच लगाई होती है और उसी से रोशनी उसके रूम में आती रहती है। वो रूम एक साउंड प्रूफ होती है जो अंदर की कोई भी आवाज बाहर ना जा सके और बाहर की कोई भी आवाज अंदर ना आ सके। और ये दोनों सारा दिन सारी रात उसी रूम में गुजारते हैं। अब ये कहानी किस मोड़ पे जाती है हमें आगे पता चलेगी। अगले दिन हमें दिखाया जाता है जैक का बर्थडे होता है और उसकी मॉम उसके लिए एक छोटा सा अच्छा सा एक केक बनाती है, लेकिन उस केक के ऊपर की मोमबत्तियां नहीं होती है, इसलिए जैक उससे कहता है कि इस पे मोमबत्तियां नहीं है, मुझे अभी के अभी मोमबत्तियां चाहिए। और उसकी माँ उसे मना करती है, वो कहती है कि हमारे पास मोमबत्तियां नहीं है, इसलिए जैक उसके ऊपर बहुत ज्यादा चिल्लाता है, गुस्सा हो जाता है। लेकिन उसके मॉम को पता होता है कि हमें यहाँ पे कुछ नहीं मिलने वाला, इसलिए जैक पर गुस्सा होने के बजाय उसे अपने बाहों में लेती है और उसे शांत कराती है। थोड़ी देर में जैक उसे कहता है कि ओल्ड लिंक आएगा तो उसे बताना कि हमें मोमबत्तियां चाहिए। अब ये ओल्ड लिंक है कौन, ये हमें आगे पता चलेगा। अब शाम के समय जॉय जैक को सोने के लिए बोलती है, लेकिन वो बेड के बजाय एक कबर्ड में सुलाती है और उसी वक्त एक आदमी उस घर में आ जाता है। इसके बाद वो जॉय के साथ इंटीमेट हो जाता है, या हम ये भी बोल सकते हैं उसके साथ जबरदस्ती करता था। एक दिन उनके रूम में एक चूहा आता है और जैक उसे पकड़ने चला जाता है, लेकिन अचानक से जॉय उस चूहे को मारकर भगा देती है। वो जैक पे गुस्सा हो जाती है, वो उसे कहती है इस रूम में हम दोनों के अलावा कोई भी रियल नहीं है, और वो कहती है कि बाहर हम जा नहीं सकते क्योंकि बाहर बहुत बड़े बड़े एलियंस है। जैक को इसके बारे में कुछ भी नहीं पता होता, वो सिर्फ टीवी में देखकर एंजॉय करता था। लेकिन जॉय उसे बताती है कि ये सारी चीजें डुप्लीकेट है, सब नकली है। आगे हमें दिखाया जाता है कि ओल्ड निक फिर से उस रात को आ जाता है वही सारे नाटक करने के लिए, लेकिन उस वक्त जैक उस कबर्ड से बाहर निकल आता है और जैक देखता है कि ओल्ड निक जॉय के साथ सोया हुआ है।
जैक उस ओडनिक को देखने के लिए उसके पास चला जाता है, लेकिन उसी वक्त जॉय वहाँ पे जग जाती है और वो डर के मारे ओडनिक पर अटैक करती है और उसे कहती है कि उसके पास भी मत जाना। लेकिन ओडनिक उस पर भारी पड़ जाता है और उसके मुंह पर पैर रखकर उसे कहता है कि अगर तुमने आवाज भी की तो मैं तुम्हें अभी के अभी यहाँ पे मार दूंगा। और इसके बाद वो वहां से निकल जाता है। अब जबकि जॉय ने ओल्ड निक पे हमला किया था, इसलिए उन लोग को सजा देने के लिए वो उस रूम की लाइट बंद कर देता है, जिसकी वजह से उन लोगों की टीवी लाइट और जो कूलिंग फैन है वो भी बंद हो जाता है। एक दिन बोलते बोलते जॉय जैक को बाहर की सारी दुनिया के बारे में बता रही होती है। वो कहती है कि बाहर लोग है, बाहर जानवर है, जंगल है। लेकिन जैक कहता है कि तुमने तो बताया था कि ये सब नकली है, बाहर हमारे जैसे कोई नहीं है, और उस पर यकीन करने के बजाय उसे इग्नोर करता रहता है, क्योंकि वो बचपन से ही जॉय से सुनता आया है उनके जैसे कोई लोग नहीं है, ना ही जंगल है, ना ही गाड़ियां है, और उन दोनों के लिए वो रूम ही सब कुछ है। यहाँ पे जॉय उसे बताने लगती है कि उसे सात साल पहले ओल्ड निक ने उसे किडनैप करके इस रूम में बंद कर दिया था और तब से वो यही रह रही है। और जैक जो है ओल्ड निक और जॉय का बेटा है। उस रूम के दरवाजे पर एक इलेक्ट्रॉनिक पासवर्ड लगाया हुआ लॉक लगाया होता है। जब ओल्ड निक आता है तब वो पासवर्ड डालकर उस कमरे में इंटर करता है और वैसे ही पासवर्ड डालकर बाहर चला जाता है। एक दो दिन बाद जॉय एक प्लानिंग करती है। वो जैक को बताती है, हम एक प्लान करेंगे यहाँ से बाहर निकलने का, तुम बीमार हो जाओ, फिर मैं ओल्ड निक से रिक्वेस्ट करूंगी तुम्हें हॉस्पिटल लेके जाने के लिए और तुम्हारे साथ मैं भी आऊंगी, और जब हम लोग बाहर निकल जाएंगे तब हम लोग पुलिस के पास चले जाएंगे। और इसी कारण जॉय जैक को गर्म पानी के कपड़ों से उसे गर्म कर रही होती है ताकि ओल्ड निक को लगे कि इसे बहुत ज्यादा बुखार आया हुआ है। शाम को जब ओल्ड निक घर आता है वो उसे बताता है कि उसे टैबलेट दे दो, उसके बाद वो ठीक हो जाएगा, इसे बाहर लेके जाने की कोई जरूरत नहीं है। जॉय उसे मनाने की कोशिश करती है लेकिन ओल्ड निक मना करता है और यहाँ पे इन लोगों का ये प्लान फेल हो जाता है। आगे कुछ दिन इनकी लाइफ ऐसे ही चल रही होती है और आगे हमें दिखाया जाता है कि जॉय और एक प्लान बनाने की कोशिश करती है। जॉय जैक को बताती है कि तुम्हें मरे हुए का नाटक करना है और मैं तुम्हें एक चादर में लपटा दूंगी, जब वो ओल्ड निक आएगा तब मैं उसे बता दूंगी कि तुम मर गए हो, तो वो तुम्हें बाहर लेकर जाएगा तुम्हें दफनाने के लिए, और जब वो तुम्हें ट्रक में लेके जाएगा तब तुम्हें उस चादर से बाहर निकलना है और ट्रक से कूद जाना है और वहाँ पे तुम्हें कोई भी मिले उससे तुम्हें हेल्प मांगना है। अगले दिन जॉय जैक को कारपेट में लपेटने की प्रैक्टिस कराती है और उसमें से बाहर निकलने की तरकीब सिखा रही होती है। जब जैक को कारपेट के अंदर टाइट करके रखा हो तो ओल्ड निक उस पर शक नहीं करेगा, वो उसे मरा हुआ सोचेगा। आगे हमें दिखाया जाता है कि ओल्ड निक वहाँ पे आ जाता है और उस समय उस कारपेट के अंदर जैक को लपेटा होता है। जॉय वहाँ पे रो रही होती है और कहती है कि लास्ट टाइम उसे बहुत ज्यादा बुखार आई थी और तुमने उसे हॉस्पिटल में ले जाने के लिए मना किया था, इसीलिए आज ये मर गया, और वहाँ पे रोने का नाटक कर रही होती है। ओल्ड निक उसे देखने की कोशिश करता है लेकिन वो उसे देखने के लिए मना करती है।
जॉय उसे कहती है कि तुम्हें इसे बाहर लेके जाना है और किसी भी पेड़ के नीचे इसे दफना देना है। इसके बाद ओडनिक उसके बातों को मान लेता है और उसे उठाकर बाहर ले जाता है। ओडनिक उसे ट्रक में डाल देता है और उसे लेकर जा रहा होता है। थोड़ी देर में जैक उस कारपेट से बाहर निकल जाता है और वहाँ पर वो अजीब सा बिहेव करने लगता है, क्योंकि उसने बाहर की दुनिया अभी तक देखी नहीं होती है। जब वो कारपेट से बाहर निकलता है और ट्रक रुकने पर कूदने ही वाला था, तभी अचानक से ओडनिक उसे देख लेता है और वो गाड़ी को रोक देता है। फिर जैक उस ट्रक से कूद जाता है और जल्दी से एक आदमी के पास चला जाता है और उससे मदद मांगने की कोशिश कर रहा होता है। वहाँ पे ओडनिक उसे उठाकर ट्रक में डालने की कोशिश करता है। जैक जोर जोर से चिल्ला रहा होता है, तब वो आदमी उसकी हेल्प करने के लिए उसके पास आ रहा होता है और इसी वजह से ओडनिक बहुत ज्यादा डर जाता है और वो जैक को वही छोड़कर वहाँ से भाग जाता है। थोड़ी देर में वो आदमी पूछताछ कर रहा होता है, लेकिन जैक बहुत ही डरा हुआ होता है, इसलिए वो आदमी पुलिस को कॉल करके वहाँ पे पुलिस को बुला लेता है। वहाँ पे लेडी पुलिस जैक के पास आती है और उससे पूछताछ करने लगती है। पे जैक उन लोगों से बहुत ज्यादा डर जाता है क्योंकि उसने इससे पहले उन लोगों को कभी नहीं देखा होता, इसलिए वो बताने में थोड़ा सा डर जाता है। लेकिन धीरे धीरे वो लेडी पुलिस उससे पूरी इन्फॉर्मेशन निकाल लेती है। पूछताछ के समय जैक उसे एक एक इशारे बता रहा होता है। वो कहता है कि ना ही कोई दरवाजा था, ना ही कोई खिड़की थी, बस सिर्फ एक ग्लास था ऊपर की ओर, जिससे हमें खुला आसमां और सूखी पत्तियां दिखती थी। और इसी बयान के बेस पे वो पुलिस वाले उस रूम को ढूंढने लग जाते हैं और शाम तक वो उस रूम को ढूंढ लेते हैं। इसके बाद वो पुलिस वाले उस रूम से जॉय को बाहर निकाल लेते हैं और उस आदमी को अरेस्ट कर लेते हैं। ओडनिक को कोर्ट 25 साल की सजा दे देते हैं और इसके बाद जैक और जॉय को एक हॉस्पिटल में एडमिट किया जाता है। आगे हमें दिखाया जाता है वहाँ पे एक डॉक्टर आता है और वो जॉय से बात कर रहा होता है। वो जॉय को सजेशन देता है कि वो जैक को चाइल्ड केयर में भेज दे, क्योंकि जॉय को वहाँ पर रहकर उसके दिमाग में भी असर हो चुका था। वो धीरे धीरे डिप्रेशन में जाती है, इसलिए वो डॉक्टर उसे सजेस्ट करता है कि जैक को चाइल्ड केयर में भेज दिया जाए। थोड़ी देर में वहाँ पे जॉय के पेरेंट्स आते हैं, जॉय से मिलते हैं। तब जॉय को पता चलता है कि उसकी माँ और पिता इन दोनों का डाइवोर्स हो चुका है और वो अब अलग अलग रहते हैं। जॉय को पता चलता है कि उसकी माँ किसी और आदमी के साथ रहती है और हॉस्पिटल से बाहर जाने से पहले डॉक्टर उनको एक सनग्लास और मुंह पे लगाने के लिए मास्क दे देते हैं ताकि उन लोगों को अचानक से किसी भी चीज का इन्फेक्शन ना हो। अगले दिन इन दोनों पर एक नेशनल न्यूज बन जाती है और यही न्यूज सब जगह फैल जाती है। आगे हम देखते हैं कि जैक को लेकर जॉय अपने माँ के घर रहने के लिए आ जाती है। शाम को डिनर के टाइम सब लोग वहाँ पे खाना खा रहे होते हैं, लेकिन वहाँ पे जॉय को पता चलता है कि उसके पिता जैक को अपनाना नहीं चाहते, उसे इग्नोर कर रहे हैं, वो उसे अपना पोता नहीं मानते और उसी वजह से वो वहाँ से निकल जाते हैं। आगे हमें दिखाई देता है कि जैक को इन सारे लोगों के साथ घुल मिल जाने के लिए बहुत ज्यादा दिक्कतें आ रही होती है और इसलिए वो जॉय के साथ ही बात करता है। अगले दिन वो पुराने फोटोज देखने लगती है। वो अपने सारे फ्रेंड्स के फोटोज जैक को दिखा रही होती है। उसे पता चलता है कि उसके सारे फ्रेंड्स ने शादी करी है और इस वजह से वो थोड़ा डिप्रेशन में आकर अपने मॉम के साथ बात करती है और उस पर गुस्सा निकालते हुए वहाँ पे रो रही होती है। आगे जॉय को समझ में आता है कि जैक किसी के साथ घुल मिल नहीं रहा है, इसलिए उसे उसकी भी टेंशन आ रही होती है आगे हमें दिखाया जाता है कि जॉय का एक लॉयर वहाँ पे आ जाता है और उन लोग को समझा रहा होता है कि जॉय को न्यूज़ पर इंटरव्यू देनी चाहिए, उससे वो और भी पॉपुलर हो जाएगी और गवर्नमेंट से कुछ उसे फाइनेंशियल मदद भी हो जाएगी। अगले दिन इंटरव्यू की तैयारी हो जाती है और वहाँ पर एक रिपोर्टर उससे बहुत सारे सवाल पूछने लग जाती है। वो रिपोर्टर उससे पूछती है कि जब जैक पैदा हुआ था तब तुमने ओल्ड निक से क्यों नहीं कहा कि उसे किसी चाइल्ड केयर में भेज दो। दोस्तों ये बात भी सही है, जब जैक पैदा हुआ था तब उसी वक्त उसने ओल्ड निक से कहकर किसी चाइल्ड केयर में भेज दिया होता तो आज वो नॉर्मल लाइफ जी रहा होता। लेकिन वो रिपोर्टर उससे पूछती है कि क्या तुमने अपना अकेलापन दूर करने के लिए उसे अपने साथ रखा। ऐसे ऊट पटांग सारे सवालों के जवाब उसके पास नहीं होते, इसलिए वो इंटरव्यू देने के लिए मना कर देती है और वहाँ से निकल जाती है। यही सारे सवाल को दिमाग में रख के वो सोच रही होती है। वो यही सोचती है कि उसने अपने लिए जैक के बारे में नहीं सोचा और इसी सोच की वजह से वो और भी ज्यादा डिप्रेशन में चली जाती है। इसके बाद हमें दिखाया जाता है कि इसी वजह से जॉय सुसाइड कर लेती है। जब जैक उसे देख लेता है उसने सुसाइड किया है, जैक हेल्प के लिए अपने नानी को बुलाता है। इसके बाद जॉय को हॉस्पिटल में एडमिट किया जाता है। अगले दिन हमें दिखाया जाता है जैक अपनी माँ को बहुत ही ज्यादा याद कर रहा होता है, इसलिए उसकी नानी उसे बाहर मार्केट ले जाती है और कुछ शॉपिंग करके वापस घर ले आती है। घर पे आने के बाद वहाँ पे जैक उन बच्चों को खेलते हुए देखता है और वो धीरे धीरे उन बच्चों के साथ खेलने के लिए चला जाता है। अगले दिन हमें दिखाया जाता है कि जैक अपने नानी को अपने बाल काटने के लिए कहता है, क्योंकि उसने देखा है कि लड़के लोग ज्यादा बाल नहीं रखते, इसलिए वो अपने नानी से कहकर अपने बाल कटवा लेता है। आगे हमें दिखाया जाता है कि जैक धीरे धीरे उन सारे माहौल में घुल मिल जाता है और सबके साथ बातचीत करने लगता है। उसके बाद वो लियो के एक पालतू कुत्ते को अपना दोस्त बना लेता है और इसके आगे उन दोनों बच्चों के साथ ये दोस्ती भी कर लेता है। आगे हमें दिखाया जाता है कि कुछ दिनों बाद जॉय ठीक होकर घर पे वापस आ जाती है और उसे सॉरी बोलकर उसे कहती है कि आगे हम दोनों एक साथ ही रहेंगे, ऐसा कहती है। इसके बाद जैक उसे कहता है कि मुझे एक बार उस रूम को देखकर आना है, इसलिए ये दोनों भी उस रूम के पास चले जाते हैं जहाँ पे ये लोग सात साल से कैद थे। जब जैक उस रूम के अंदर चला जाता है, वहाँ पे जितने भी सामान थे पुलिस वाले उन सारे सामान को ले गए होते हैं और इसके बाद जैक को वो रूम बहुत ही छोटी लगने लगती है, क्योंकि फिलहाल जैक अब बड़े से बंगले में रह रहा होता है, इसलिए वो रूम उसे बहुत ही छोटी लगने लगती है। और धीरे धीरे जितने भी बची हुई चीजें हैं उन सबको बाय बोलता है और वहाँ से वो दोनों चले जाते हैं और दोस्तों फिल्म यही खत्म हो जाती है। दोस्तों इस फिल्म की कहानी किडनैप होने के बाद दिखाई गई है और जब ये दोनों भी उस रूम से निकल जाते हैं, बाहर के लोग और घर के लोग उनके साथ कैसे बिहेव करती है, इस पर हमें इस फिल्म की कहानी बताई गई है। लेकिन इन दोनों को बाहर निकलने से पहले जो सात साल ये लोग किडनैप थे, यही कहानी इससे पहले भी एक फिल्म की बताई गई है जिसका नाम है girl in the basement. Interval से पहले इसकी कहानी लगभग the girl in the basement के रिलेटेड ही है। कुल मिला के इन दोनों फिल्म की कहानी एक सच्चे घटना पे आधारित है, वही फ्रीजल केस के ऊपर जिस पर एक फिल्म बनी थी the girl in the basement. और इस फिल्म की एक्सप्लेनेशन मैंने पहले ही कर दी है और इसकी लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दे दी है, वहां पर जाकर आप देख सकते हो। तो मिलते हैं अगली फिल्म की कहानी में, तब तक के लिए अपना ख्याल रखना।